Hello B S C first year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B S C first year botany के second semester में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है आर्चीगोनिएट्स एंड प्लांट आर्किटेक्चर। दोस्तों, इस सेमेस्टर के अंदर ऑलरेडी मैं कुछ वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से playlist मिल जाएगा। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे range of thallus organization in Bryophyta. Bryophyta के अंदर जो Thallus Organization देखने को मिलता है उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। पिछली वीडियो के अंदर हमने कवर किया था जनरल कैरेक्टर्स ऑफ Bryophyta. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग चैनल के अंदर जाकर देख सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए range of thallus organization in Bryophyta. Student, यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। Bryophyta का मेन जो प्लांट होता है जो कि स्वतंत्र रूप से उगते हैं वो गैमेटोफाइट कहलाते हैं। गैमेटोफाइट हैप्लोइड होता है। एक एडल्ट गैमेटोफाइट में अत्यधिक वेरिएशन, बहुत ज़्यादा वेरिएशन यानी विभिन्नताएं देखने को मिलती हैं। गैमेटोफाइट सूक्ष्मदर्शी आकार यानी एक ऐसा गैमेटोफाइट जो कि माइक्रोस्कोपिक साइज का हो, जैसे जूपिस अर्जेंटिया से लेकर के अत्यधिक विकसित 50 से 70 सेंटीमीटर तक हो सकते हैं। यानी अगर हम इनके साइज की बात करें तो इनका साइज माइक्रोस्कोपिक साइज से लेकर के 50 से 70 सेंटीमीटर तक हो सकते हैं। डाउसोनिया सुपरबा ओएंटीरेलिस एंटीपायरेटिका अभी तक के ज्ञात थैलस में मोनोक्लिया फोस्ट्री का आकार जो है वो सर्वाधिक है, लगभग 20 सेंटीमीटर लंबाई है और 5 सेंटीमीटर चौड़ाई। आकार के संदर्भ में ये साधारण थैलस से एक पत्तीय तने के रूप में पाए जाते हैं। थैलस फॉर्म, थैलस फॉर्म में जैसे लीवर वोट्स होते हैं, हॉर्न वोट्स होते हैं। लीवर वोट्स क्या होते हैं, जैसे जिनका लीवर के जैसा थैलस दिखाई पड़े। हॉर्न वोट्स में दो सींग की तरह आपको दिखाई देंगे उनके थैलस में, तो उन्हें भी हम देखने वाले हैं। इनका जो मुख्य पौधा होता है वो थैलस के समान होता है। इनका जो मेन प्लांट होगा वो थैलस के समान होगा, मतलब कि थैलस एक ऐसी प्लांट बॉडी होती है जो जड़, तना, पत्ती यानी कि रूट, स्टेम और लीफ में डिवाइड नहीं होती है, राइट। यह चपटा, सीधा व डोर्सीवेंट्रल एवं डाइकोटोमसली ब्रांच्ड होता है, जैसे रिक्सिया है, मार्केंसिया है, पेलिया है, एंथोसिरोस है। इनका जो थैलस होता है वो लीवर वोट्स या हॉर्न वोट्स की तरह दिखाई देता है। एंथोसिरोस की अगर हम बात करें तो इस पौधे का जो थैलस है वो सर्वाधिक साधारण, बिल्कुल सिंपल होता है और यह अत्यंत छोटा, हल्के रंग का, मासल व स्पंजी होता है। इसकी बाह्य स्तर जो होती है वो कटी, इरेगुलर व लोब्ड होती है। इसकी डोर्सल सरफेस पर मिड रिब स्पष्ट नहीं होती है। इसका वेंट्रल सरफेस पर केवल स्मूथ वॉल राइजोइड्स पाए जाते हैं। स्केल्स इसमें अनुपस्थित होते हैं और म्यूसिलेजिनस हेयर्स भी अनुपस्थित रहते हैं। स्टूडेंट, अगर हम बात करें पेलिया के थैलस की तो अधिकांश थैलोइड जंगरमेनियल्स में जो पेलिया का थैलस होता है वो बिल्कुल साधारण सिंपल होता है, ग्रीन कलर के व पतले होते हैं। थैलस लोब में टर्मिनल नोच होती है जिसमें ग्रोविंग पॉइंट अवस्थित रहता है। इसकी वेंट्रल सरफेस पर यूनिसेल्युलर स्मूथ वॉल्ड राइजोइड्स पाए जाते हैं। स्केल्स व ट्यूबरकुलोटिड राइजोइड्स अनुपस्थित रहते हैं। स्टूडेंट, यदि हम रिक्सिया के थैलस की बात करें तो इसका थैलस पेलिया से छोटा होता है। ये रोजेट के रूप में पाए जाते हैं और इसमें प्रोफ्यूज्ड डाइकोटोमी देखी जा सकती है।
वेंट्रल सरफेस पर दोनों प्रकार के राइजोइड्स पाए जाते हैं। अब हम बात करते हैं मार्केंशिया के बारे में। एंथोसिरोस की अपेक्षा मार्केंसिया का थैलस अधिक जटिल होता है। इसका थैलस बड़ा, मोटा, मांसल व गहरे रंग का होता है। डोर्सल सरफेस पर स्पष्ट मिड रिब होती है। इसकी सतह पर जेमा कप्स पाए जाते हैं। वेंट्रल सरफेस पर दोनों प्रकार के राइजोइड्स पाए जाते हैं। स्केल्स दो चार पंक्तियों में विन्यासित होते हैं और स्केल्स दो प्रकार के होते हैं। लिगुलेट स्केल्स भी पाए जाते हैं और अपेंडिकुलेटेड स्केल्स भी पाए जाते हैं। दोनों तरह के स्केल्स इसके अंदर प्रेजेंट रहते हैं। स्टूडेंट, अभी तक हम ब्रायोफाइटा के थैलस के अंदर हमने एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के बारे में डिस्कस कर रहे थे। अब हम डिस्कस करते हैं इनकी इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में। एंथोसिरोस व पेलिया की आंतरिक जो इंटरनल स्ट्रक्चर होती है वो बहुत ही सिंपल होती है। इसमें टिश्यू डिफरेंशिएशन नहीं होता है, जबकि रिक्सिया व मार्केंसिया में जो टिश्यू का स्पष्ट रूप से डिफरेंशिएशन होता है। स्टूडेंट, इसके बाद आप लोग देख सकते हैं ये जो आपको डायग्राम दिखाई दे रहे हैं रिक्सिया, मार्केंसिया, पेलिया, एंथोसिरोस के डायग्राम से, जो कि आप एग्जाम पेपर में भी बना सकते हैं अगर लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाए या शॉर्ट क्वेश्चन में इनके Thallus Organization के बारे में पूछा जाए। गैमेटोफाइट इन थैलोज फॉर्म, यहाँ पर आप देखेंगे ये रिक्सिया का थैलस है जिसमें लोब्स आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर देखेंगे इसके राइजोइड्स भी दिखाई दे रहे हैं और ये है मार्केंसिया जिसमें राइजोइड्स प्रेजेंट है, जेमा कप भी इसमें प्रेजेंट रहता है, स्पोरेंजिया इसके अंदर प्रेजेंट है। और दूसरे नंबर पर ये पेलिया आपको दिखाई दे रहा होगा जिसमें आर्चिगोनियोस्पोर्स भी आपको दिखाई देंगे। ये इसमें थैलस है और इसके नीचे राइजोइड्स हैं। नीचे की तरफ ये अपने राइजोइड्स की मदद से चिपके रहते हैं, राइट। किसी भी सबस्ट्रेटम से चिपकने में या उससे अटैचमेंट में या फिक्स्ड करने में हेल्प करता है राइजोइड्स। अगर हम एंथोसिरोस के थैलस की बात करें तो इसका थैलस प्रिमिटिव टाइप का होता है। इसकी समस्त कोशिकाएं एक समान यानी यूनिफॉर्म होती हैं। थैलस की प्रत्येक सेल में एक क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। प्रत्येक सेल में एक क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और कोशा के मध्य में पाइनोइड्स भी पाया जाता है। यह लवण शैवालों में भी मिलता है। इसमें म्यूसिलेज युक्त साइजोगेमी कैविटी में एंडोफाइटिक नील हरित शैवाल यानी नोस्टोक भी पाई जाती है। इसमें वायु कोशों का अभाव रहता है, एयर चैम्बर्स का इनमें अभाव रहता है, एयर चैम्बर इसमें अब्सेंट रहते हैं। अब हम यहाँ पर इंटरनल स्ट्रक्चर का डायग्राम देखने वाले हैं। यहाँ पर आप जो डायग्राम स्टूडेंट देख रहे हैं ये है anatomy of some thallus form, यानी कि थैलस के अंदर का यहाँ पर डायग्राम दिखाया गया है। अगर एग्जाम पेपर में आपसे लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाएगा अगर ये थैलस के स्ट्रक्चर के बारे में, तो आप लोगों को एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों डायग्राम बनाने पड़ेंगे। ये इंटरनल स्ट्रक्चर का डायग्राम है, जैसे हमारे पास डायग्राम ए है एंथोसिरोस जिसमें राइजोइड्स आप देखेंगे, इसमें म्यूसिलेजिनस कैविटी भी आपको दिखाई देगी। ये इनका अपर एपिडर्मिस है, ये इसका लोअर एपिडर्मिस होता है। ये पेलिया का डायग्राम है इसकी इंटरनल स्ट्रक्चर का, जिसमें राइजोइड्स, क्लोरोप्लास्ट आपको इसमें दिखाई देंगे। ये अपर एपिडर्मिस होता है, ये लोअर एपिडर्मिस होता है। इसके बाद यहाँ पर आप लोग रिक्सिया के थैलस का भी डायग्राम देख सकते हैं जिसमें आपको एयर चैम्बर्स दिखाई देंगे, राइट। इसमें जो है ट्यूबरकुलोटेड राइजोइड्स भी आपको दिखाई देंगे। इसमें स्टोरेज जोन भी प्रेजेंट रहता है। इसमें भी अपर एपिडर्मिस, लोअर एपिडर्मिस रहता है। ये स्मूथ वॉल्ड राइजोइड्स पाए जाते हैं, यानी इसमें दोनों तरह के राइजोइड्स प्रेजेंट है। ट्यूबरकुलोटेड राइजोइड्स भी प्रेजेंट है, स्मूथ वॉल्ड राइजोइड्स भी प्रेजेंट रहते हैं। ये है मार्केंसिया के इंटरनल स्ट्रक्चर का डायग्राम।
जिसमें आप देखेंगे ये इसका लोअर एपिडर्मिस है, स्मूथ स्मूथ वॉल राइजोइड्स और ट्यूबरकुलेटेड राइजोइड्स। रिक्सिया और मार्केंसिया के अंदर दोनों तरह के राइजोइड्स प्रेजेंट रहते हैं, ट्यूबरकुलेटेड और स्मूथ वॉल राइजोइड्स दोनों ही प्रेजेंट रहते हैं। इसमें एयर पोर दिखाई देंगे, ये इसमें एयर चैम्बर्स प्रेजेंट रहते हैं, ये इसमें एसिमिलेटरी फिलामेंट भी आपको इसमें दिखाई देंगे। तो मार्केंसिया, पेलिया, एंथोसिरोस और रिक्सिया के थैलस का डायग्राम आप लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं एग्जाम पेपर में। इसके बाद स्टूडेंट अगर हम पेलिया के थैलस स्ट्रक्चर को देखें तो इसका थैलस मध्य में यानी कि बीच में अनेक कोशा मोटा जबकि किनारों पर एक कोशिकीय होता है। अपर एपिडर्मिस को छोड़ करके प्राय सभी कोशिकाएं जो सभी सेल्स होती हैं वो एक समान होती हैं। एयर चैम्बर्स व एयर पोर्स इसमें अनुपस्थित रहते हैं। यह थैलस अपनी ऊपरी प्रकाश संश्लेषीय प्रदेश यानी कि अपर जो फोटोसिंथेटिक रीजन होता है और नीचे संग्राहक प्रदेश यानी कि स्टोरेज रीजन होता है, राइट। ऊपर की तरफ तो प्रकाश संश्लेषण होता है जिससे कि फूड मटेरियल बनता है और उस फूड मटेरियल को स्टोर करने के लिए नीचे एक स्टोरेज जोन भी रहता है और इन्हीं दोनों रीजन में ये विभाजित यानी डिवाइड रहता है। फोटोसिंथेटिक जोन में अनेक क्लोरोफिल युक्त वर्टिकल सेल्स पंक्तियों में अरेंज्ड रहती हैं, यानी कि एक सीक्वेंस में अरेंज रहती है, जबकि स्टोरेज जोन की कोशिकाएं जो होती है वो पैरेन्काइमेटस व स्टार्च युक्त होती हैं, उनमें स्टार्च भरा रहता है। इसके बाद स्टूडेंट अगर हम मार्केंसिया के थैलस स्ट्रक्चर की बात करें तो मार्केंसिया का थैलस कंप्लीटली डिफरेंशिएट होता है। यह रिक्सिया की तरह होता है जिसमें ऊपर की ओर फोटोसिंथेटिक रीजन व नीचे की ओर स्टोरेज जोन होता है। मैंने आपको बताया कि फोटोसिंथेटिक रीजन से प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया के द्वारा, फोटोसिंथेसिस के द्वारा फूड मटेरियल बनता है और स्टोरेज जोन में वही फूड कलेक्ट होता है, इकट्ठा होता है। अपर एपिडर्मिस के नीचे एक हॉरिजॉन्टल लेयर में एयर चैम्बर्स पाए जाते हैं। इन एयर चैम्बर्स में अनेक बहुत सारे ब्रांच्ड एसिमिलेटरी फिलामेंट्स पाए जाते हैं, जैसे कि मैंने आपको डायग्राम में दिखाया। Lower storage zone parenchymatous cells का बना होता है जिसमें स्टार्च ग्रेन पाए जाते हैं। स्टूडेंट अब आप लोग हेडिंग डाल लीजिए range of gametophyte structure in leafy forms. अब हम Bryophyta में लीफी फॉर्म्स के थैलस को भी देखने वाले हैं। तो Bryophyta की लीफी फॉर्म्स ज़्यादातर जो होती है वो जंगर मेनियल्स ऑर्डर में मिलती हैं। ब्रायोप्सीडा वर्ग में भी लीफी फॉर्म्स होती हैं, यथा sphagnum, funaria, Polytrichum, Pogonatum etcetera. Porella की अगर हम बात करें तो इसकी स्ट्रक्चर में एक प्रोस्ट्रेट बॉडी व डोर्सी वेंट्रल अरेंज रहती है। एक्सिस लगभग चपटी होती है। इनमें जो पत्तियां होती हैं, जो लीफ होती हैं, वो तीन पत्तियों में होती हैं, दो डोर्सल होती हैं, एक वेंट्रल होती है। वेंट्रल लीव्स को अंडर लीव्स या एम्फीगेस्ट्रिया भी कहते हैं। ये आकार में अपेक्षाकृत छोटी होती है। इसमें राइजोइड्स जो होते हैं वो यूनिसेल्युलर स्मूथ वॉल्ड होते हैं। इनमें इंटरनल स्ट्रक्चर में एक्सिस एक समान कोशिकाओं की बनी होती है। पत्तियों में मिड ड्रिप नहीं पाई जाती है। पत्ती की कोशिकाओं में यानी कि लीफ की सेल्स में अनेक क्लोरोप्लास्ट व तेलीय बूंदें पाई जाती हैं ऑयल ड्रॉप्स के फॉर्म में। इसके बाद स्टूडेंट आता है स्फेग्नम। इसकी लीफी गैमेटोफाइट जो होती है वो ब्रांच्ड होती है, यानी कि शाखित होती है और रूट स्टेम युक्त व पत्तीदार होता है, यानी कि इसमें लीफ भी पाई जाती है। एडल्ट प्लांट में राइजोइड्स अनुपस्थित होते हैं, जबकि प्रोटोनीमा में राइजोइड्स पाए जाते हैं। राइजोइड्स मल्टी सेलुलर व तिरछे ओब्लिक सेप्टा युक्त होते हैं।
ब्रांचिंग डाइकोटोमस नहीं होती है। पत्तियां जो होती हैं यानी कि लीफ जो होती हैं वो सेसाइल मिडरिब रहित होती हैं। स्तंभ केंद्रीय भाग व कॉर्टेक्स में डिवाइड रहता है। इनमें संवहन ऊतक यानी कि कंडक्टिव टिश्यू का अभाव रहता है। इसके बाद हम बात करते हैं funaria Bryophyta के बारे में। तो इसका जो गैमेटोफाइट होता है वो रेडियली सिमेट्रिकल होता है तथा इसमें जो स्तंभ व पत्तियां पाए जाते हैं इसमें बहुकोशिकीय यानी कि मल्टी सेलुलर सेप्टा युक्त पाए जाते हैं। पत्तियों में जो मध्य सिरा होता है, जो मिड रिब है, वो उपस्थित होती है। यहाँ पर आप लोग डायग्राम देख सकते हैं morphology of some leafy forms. ये लीफी फॉर्म्स की मॉर्फोलॉजी दिखाई दे रही है। ये है पोरेला और इसमें ब्रांचेस आपको दिखाई दे रही होंगी। ये है स्फेगनम जिसमें आपको स्टेम दिखाई दे रहा होगा और इसमें ये ब्रांचेस भी आपको दिखाई दे रही होंगी। ये है इसमें फ्यूनेरिया। funaria Bryophyta में आपको राइजोइड्स दिखाई देंगे, स्टेम दिखाई देंगे, लीव्स भी दिखाई देंगे। और ये है पॉलीट्राइकम जिसमें स्टेम, राइजोइड्स व लीव्स दिखाई देते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं पॉलीट्राइकम के बारे में। तो ब्रायोप्सिडा में अन्य सदस्यों की भांति पॉलीट्राइकम का थैलस भी रेडियली सिमेट्रिकल होता है। इसमें एक अंडरग्राउंड राइजोम व सीधा पत्र युक्त स्तंभ पाया जाता है। राइजोम से अनेक बहुकोशिकीय राइजोइड्स लगे रहते हैं। इसकी स्तंभ की लंबाई लगभग 20 से 25 सेंटीमीटर तक हो सकती है। इसका जो तना है वो मुख्यतः अशाखित होता है। पॉलीट्राइकम का जो थैलस होता है इसमें राइजोम व स्तंभ में स्पष्ट यानी कि क्लियर टिश्यू डिफरेंशिएशन देखने को मिलता है। इसमें सेंट्रल कंडक्टिंग सिलेंडर होता है जो कि हाइड्रोम द्वारा बना होता है। वह ऑर्गेनिक सॉल्यूट का संवहन लेप्टोम द्वारा होता है, जबकि इसके स्टेम से प्लांट को एक मैकेनिकल सपोर्ट प्राप्त होता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया ब्रायोफाइटा के Thallus Organization, उसके वेरिएशन के बारे में। नेक्स्ट वीडियो के अंदर स्टूडेंट हम डिस्कस करेंगे Bryophyta के क्लासिफिकेशन के बारे में। तो मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो। मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।